अब देखना बहुत जल्द इस नाम से एक पिक्चर बन के आ जाएगे डियरेक्टेड बाइ राम गुपाल बर्मा और मैं यहाँ आप लोगों के एक डिस्कलिमट दे देना चाहता हूँ नाम सुनकर ज्यादा एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है एक कहानी है जो कभी न कभी आपके आसपास से गुजरी होगी और अगर नहीं गुजरी होगी तो एक लिए पांच मिर्ट तक आपको हसाएगा, गुदगुदाएगा और जब कभी आप सिनेमा हौल जाओगे ये गाली कहानी जरूर यादा जाएगा बात हैं साल दोजार दीन की तरग फिल्म आई थी तेरे नाम और मैं उस साथ दो चीजों के लिए बहुँ जादा एक्साइटिब था पहला तो ओविसली तेरे नाम और दूसरा वोटा ऐडी कार्ट पे अपना नाम इस बात से आपको मेरे उमर का तो अन्दा लग गया होगा मत अब लॉंडा नया नया जवान हो रहा था जवानी फूट रहे थी और उस दौर में लड़कियों को एक नजर ताक लेना गई आजकी होता है और वही वाली आजकी फिछले तीर मेने से मुझे भूत हो गई फिल्म रिलीज से जस्ट पंदरा दिन पहले पंदरा दिन पहले उसकी शानिया दिल टूर गया बड़ी मुझकिल से अपने आपको समाला बड़ी मुझकिल से और उस दौर में मेरा एक दोस्त मेरा बहुत साथ दिया और उससे भी कहीं ज़्यादा साथ सलमान खान का मिला मेरे उस दोस्त ने कहा भाई भाई भाईजान की नहीं ठीकी तो तू किस छेद की मुझी है यह सुनकर अपनी फिलिंग को फ्लस किया और भाईजान के प्रती सिंपैथी बर गई और डिसाइट कर लिया अब कुछ भी हो जाए कुछ भी पहला दिन पहला सो तो देखना है फिर आई फिल्मी फ्राइड आपका वाई सुवा सुवा नहा दो के तैयार फुल एक्साइटेड मतलद दुनिया का पहला टिकेट मुझे ही चाहिए दोस्त ने कहा बिटा रुख जा हम तीन से छे वाली सो जाएंगे मैंने कहा बिटा तू जाना मुझे तो पहला ही सो देखना है हाँ अगर तू मेरे साथ चलेगा चलेगा अगर तो टिकेट मेरी तलब से और इंटरवल में समोसा और आइस क्रीम भी खिलाओंगा अब बला समोसा आइस क्रीम कौन छोड़ता है मैं तो कभी नहीं छोड़ता है उसने भी नहीं छोड़ी और चले गया पिक्चर पर अब यहां आने के बाद जो नजारा दिखा वो या तो हूँ अपने वहां बाट रात सामागरी केलर में देखते आया है या फिर मुंबई क लोकल ट्रेन में अब इतने हारे हुए आसे इतने इतने सारे हारे हुए आसे लेकिन को देखकर सब बताओं तो मज़ा आया है मुझे यह नहीं लगा कि मैं अकेला वहां एक भीड दिखी जो अपने कौन काता जेब में पैसे होते तो सबको अपनी तरफ से फिर्म दिखाता खैर अभी अपने को टिकेट में जाए वही बहुत थी तभी तभी वहां ब्लैक में टिकेट बिचने वारे एक बंदा दिखा दस कबीश दस कबीश दस कबीश कर रहा थो मुझे उसे देखने के बाद अपने चचेरे साले वाले फेलिंग आया हाँ वही गल्फरेट का बोला भाई जिसे एक लेटर पहुचाने के लिए हम कभी दो रुपे दे दिया करते थी या दो चोकलेट दे दिया करते थी मैं इस बंदे से का तू दस का बीश नहीं पचास भी मांगता तो दे देता तू नहीं तुमको देख करने अपने चचेरे साले वाली फिलिंग आती है तू मांगे तो देख हौल के अंदर जाने के उत्सुपता बर गई थी मैंने चुपके से हौल के अंदर जहां का मुझे कुछ अजीब सा दिखा मैं लगा कुछ भायानक मतलब जो हम पहली बार देखते हैं अब बताने की जरूरत नहीं है आप भी देखे होंगे पहली बार लेकिन और कुछ देखनी की उत्सुपता थी उससे पहले सिनेमा वाल वाले ने बाहर निकाल दे मैं बाहर आकर सोचा कि सलमान भाई इतने डिस्पो कैसे हो सकते हैं इतने इतने जगा डिस्पो मैं सोची रहा था तब ही साइड में एक फोटो दिखी जवानी की जंग मैंने अपनी दोस्ते आकर पूछा भाई हम तो तेर नाम देखने आती हैं तो जवानी की जंग लगी हुई है उसने फिर एक बाद गाली देते हुए कहा बुला था में सकेंट सो जाएंगे देखना बुला था में मैंने खाले कि हम तो तेरे नाम का टिकर लिया है न नहीं बुला हाँ यह जवानी की जंग खतम होने तो फिर जवानों की जंग सुरू होगी प्रोसा हिंदीगी में हिंदीजार किसे बाद कुछ था नहीं पहली बार मुझे पहली बार पहली बार मुझे पता चला था कि ऐसी भी कोई फिल्म होती है यहां भी हीरो होते हैं हीरोईन होती है और विलेन होती है यहां पर दिल मिले न मिले हीरो हीरोईन मिला करें पुर्जोर पुर्जोर तरीके से मिलते हैं मतलब गुविंदा की सरकाई लोग खटिया वाली खटिया हिलती है यहां तक तो फिर भी ठीकता है पर एक बात एक बात मैं बता दो आप सो को कि हाँ सैक्रो सैक्रो भी की डॉनर मिलेगा जो कहीं भी इदर उदर अपना डॉनेट करके चले जाते है यह बात साहिद आपकी समझ में अभी तक नहीं आई होगी आगे समझ में आज आएगी तब तक सबर केजिया जवानी की जंग खतम होई खतम होते ही मैं भीर को चीटते हुए आगे बात मेरा दोस्ट जो पीछे से आवाज लगा रहा था मैं उसकी आवाज को अंसुना किया और जाकर अपनी सीट पर जा बैठा फिर वो आया वो अपने सीट पर अपने पैर से ऐसे पता नहीं क्या किया मैं उसे देखता रहा है कि यह क्या कर रही है मैंने उसे पूछ लिया भाई तू यह क्या कर रहा था उसने कहा यह बार जब कभी पहला सु देखने आना और अगर उससे पहले जवानी की जंग चली हो तो ऐसे ही पैल मार लेना मुझे यह बात समझ में नहीं आई लेकिन दो सकिंड बात मुझे ऐसा फील हुआ कि मेरे पैंट के नीचे कुछ लग गया है तब जाके बात समझ में आ गई थी और जिस सलमान भाई को देखने के लिए मैं तुना रदा एक्साइटेट था उनकी इंट्री होने से पहले मेरी एक्जिट हो गया अब लाद भाई करो अब लाद आए करो और से जर्ड करों सम्हें दोस्तों को जिसके साथ पिक्चर देखने जाय करते थे और अब तक सब्सक्राइब नहीं कियोगे तो प्रीज सब्सक्राइब करो झाल झाल